चंपारण बिहार की वो धरती जिसका नाम चंपा के फूलों के अरण्य के नाम पर रखा गया, लेकिन इतिहास में इसे मोहनदास करमचंद गांधी की शुरुआती कर्म भूमि के लिए जाना गया और बाद में गांधी का चंपारण से रिश्ता ऐसा जुड़ा कि उन्होंने चंपारण को न सिर्फ सत्याग्रह का सफल प्रयोग स्थल बना दिया, बल्कि यहाँ के लोगों के दिल में वे बस गए। ये वही जगह है जहाँ गांधी जी ने किसानों को अंग्रेज़ों के अत्याचार से मुक्त कराया था। दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह के सफल आंदोलन चला चुके गांधी यहाँ भी अंग्रेज़ों के अत्याचार से उभार लेंगे, ऐसा सोचा गया।
नमस्कार, ये बात है 1917 की, जब देश अंग्रेजों की गुलामी से गुजर रहा था और ठीक उसी वक्त Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह के सफल प्रयोग के बाद भारत लौटे थे और वो इस देश को समझने की कोशिश कर रहे थे। और उसी वक्त में उन्हें ये खबर मिली कि चंपारण नील के किसानों पर अंग्रेजों का अत्याचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और किसानों के आग्रह पर वो चंपारण आए। और इसी के बाद से Mahatma Gandhi का राष्ट्रीय राजनीति में न सिर्फ उदय हुआ बल्कि भारत के पहले सत्याग्रह के प्रयोग का तौर पर चंपारण की धरती को जाना गया।
दरअसल गांधी को चंपारण बुलाने का श्रेय इस इलाके के किसान राजकुमार शुक्ल जी को दिया जाता है, जिन्होंने नीलहों यानी जबरन नील की खेती कराने वाले ज़मींदारों के अत्याचारों से आज़ादी के लिए मोहनदास करमचंद गांधी को मुक्तिदाता के रूप में पाया था। राजकुमार शुक्ल जी के योगदान को जानना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि गांधी जी को चंपारण बुलाने के लिए उनकी महत्व भूमिका थी। 10 अप्रैल को पटना से होते हुए 15 अप्रैल 1917 दोपहर 3 बजे को मोहनदास करमचंद गांधी चंपारण के इसी मोतिहारी रेलवे स्टेशन पर पहुंचे और इसी प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर वे उतरे। स्टेशन पे गांधी के स्वागत के लिए चंपारण उमड़ आया। तीन कठिया व्यवस्था यानी वो व्यवस्था जिसमें एक बीघे के 20 में से 3 कट्ठे में नील उगाने की मजबूरी थी। नील के पौधे की गहरी जड़ों से ज़मीन के बंजर होने का खतरा होता था और धान की फसल को भारी नुकसान पहुंचता था। और अगर कोई किसान नील की खेती नहीं करता तो उसके ऊपर नीलहों ज़मींदारों के अत्याचार का कहर टूट पड़ता।
गांधी जी ने 1900 गांव और 13,000 किसानों का बयान दर्ज किया। उसके आधार पर जांच समिति बनाई गई और आखिरकार एक साल के अंदर ही जांच समिति ने इस नील की किसानी को अवैध करार कर दिया, यानी किसानों पर इसकी खेती की कोई बाध्यता नहीं रह गई। यह बड़ी जीत सत्याग्रह की देखने को मिली।
मोहनदास गांधी 1917 में कुछ दिनों के लिए चंपारण आए थे, लेकिन फिर यहाँ वो एक तरीके से बस गए और गांधी जी ने ये साफ समझ लिया था कि चंपारण के साथ अगर देश को आज़ादी दिलानी है तो लोगों में शिक्षा का प्रसार करना होगा। शिक्षा की कमी को दूर करने के लिए Mahatma Gandhi ने 3 बुनियादी विद्यालयों की नींव को रखा, जिसमें से पहला विद्यालय 13 नवंबर 1917 को मोतिहारी के बड़हरिया लखन सेन गांव में रखा गया। हालांकि स्कूलों के बाद में ना देख रेख हुई और ना ही सरकार ने उसे गंभीर रूप से जो लिया। पाठशाला एक एक करके बंद हो गई।
गांधी जब चंपारण आए थे तो उन्हें यहाँ दो कमियाँ देखने को मिली। पहली, साफ सफाई की कमी, दूसरी, शिक्षा की कमी। बाद में गांधी जी के प्रेरणा से चंपारण के इलाके में 400 से ज़्यादा बुनियादी स्कूल खोले गए। एक समय आया जब स्कूलों की ना देखरेख हुई, ना ही सरकार इसे लेकर गंभीर साबित हुई, जिसका अंजाम यह निकला कि एक एक करके सारी पाठशालाएं बंद हो गईं। बैठकों की गवाह संग्रहालय में मौजूद ये विशालकाय मेज आज भी है, जिस पे कई दौर की वार्ताएं हुई थीं। मोतिहारी में गांधी संग्रहालय का ये वही स्तंभ है जहां वो अदालत हुई थी जिसमें गांधी पर मुकदमा चला। अखबारों में इस मुकदमे की खूब चर्चा हुई। यह स्तंभ इस बात का प्रतीक है कि कानून से ऊपर लोकमत भी हो सकता है।
आज के समय में गांधी जी हर एक के पास हैं, भारतीय रुपए के रूप में, और उनकी ऐनक को स्वच्छता का प्रतीक माना जा रहा है।